Hello दोस्तों, स्वागत है आपका sharma g k reviews में। दोस्तों कल जो है realme company ने दो बड़े बड़े धमाके किए हैं। एक तो जिसका हमें इंतजार था realme to Pro उसका, और जाते जाते उन्होंने जो है एक और धमाका किया है realme C one के तौर पे। जी हाँ, उन्होंने एक और बजट रेंज जो है मोबाइल जो लॉन्च कर दिया है realme C one। जैसे कि आपको पता है realme to को सब बोल रहे थे कि प्रोसेसर फोर फिफ्टी क्यों दे दिया क्यों दे दिया, तो एक तरीके से उन्होंने उसी फ़ोन को फिर से हल्का सा डाउनग्रेड करके कुछ चीज़ें हटा के उसमें से एक और फ़ोन निकाल दिया जिसका नाम है दोस्तों realme C one। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको उसी फ़ोन की कुछ स्पेसिफिकेशन बताने जा रहा हूँ क्विकली, ताकि आप जो है अपनी राय बना सको कि आपको ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं। तो जल्दी जल्दी दोस्तों करते हैं कुछ स्पेसिफिकेशन इसकी शुरू। और आपको बता दूं कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको मिलती हैं इस चैनल पे सारी की सारी अपडेट सबसे पहले दोस्तों। हाँ, सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों आप बेल आइकन भी दबा लेना। तो बात करते हैं realme C one की स्पेसिफिकेशन की। ऑलमोस्ट इसकी स्पेसिफिकेशन realme to जो है उसके बराबर की स्पेसिफिकेशंस है, हालांकि कुछ चीज़ें हटाई हैं। तो स्पेसिफिकेशन के मामले में मैं आपको बता दूं कि आपको सबसे पहले जो स्क्रीन मिलती है दोस्तों वो मिलती है सिक्स पॉइंट टू इंच की आपको स्क्रीन मिलती है, फुल एच डी नहीं, आपको एच डी प्लस डिस्प्ले की आपको स्क्रीन मिलती है यहाँ पे realme C one में। उसके बाद आपको जो वेरिएंट यहाँ पे मिलता है अभी के लिए फिलहाल जो कंपनी बता रही है वो दो जी बी और सोलह जी बी वाला सिंगल वेरिएंट है, जो कि आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ सात हज़ार रुपये में। मतलब कि पहला ऐसा स्मार्टफोन जो आपको मिलेगा नॉच डिज़ाइन में सात हज़ार रुपये से नीचे दोस्तों। तो ये तो है कमाल की बात, बिल्कुल इन्होंने टोटली कमाल की बात कर दी है, क्योंकि आपको मिलेगा इसमें दोस्तों नॉच वाला डिज़ाइन मिलेगा। साथ ही साथ अगर बैटरी की बात करूँ तो बयालीस सौ तीस एम ए एच की आपको इसमें बैटरी देखने को मिलेगी दोस्तों। प्रोसेसर आपको वही स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी देखने को मिलेगा जो आपको realme to में मिलता है। हालांकि आपको क्या नहीं मिलता है इसमें दोस्तों, आपको एक तो इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता, आपको रियर वाली साइड सेम कैमरा मिलता है, तेरह प्लस दो मेगापिक्सल का डुअल कैमरा आपको मिलता है। फ्रंट वाली साइड आपका जो कैमरा है थोड़ा कम हो गया कंपेयर टू realme to. आपको जो है फ्रंट वाली साइड मिलता है पाँच मेगापिक्सल का कैमरा। उसके बाद जो आपको रियर वाली साइड realme to में जैसे आपको डायमंड लुक वाला डिज़ाइन मिलता था, यहाँ पे आपको यूनिबॉडी ग्लॉसी डिज़ाइन देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको जो ओ एस है इसमें वो एंड्रॉयड एट पॉइंट वन मिलता है, बट उसके ऊपर कलर ओ एस आपको मिलता है फाइव पॉइंट वन दोस्तों। और बात करें इसकी अवेलेबिलिटी की तो ये जो है आपको ग्यारह अक्टूबर से मिलेगा। ग्यारह अक्टूबर दोपहर के बारह बजे से आपको सी वन मिलेगा दोस्तों। फिंगरप्रिंट सेंसर तो नहीं है इसमें, बट आप जो है फेशियल अनलॉक के थ्रू आप इसको फोन को अपने को अनलॉक कर सकते हो, फेस अनलॉक के थ्रू। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि जो सोलह जी बी की मेमोरी है वो कम पड़ेगी आपके लिए, तो कंपनी ने आपको दिया है इसमें टू प्लस वन का जो है कार्ड स्लॉट, मतलब आपको डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड का यहाँ पे स्लॉट मिलता है। आप जो है एक मेमोरी कार्ड लगा के अपनी स्टोरेज जो है वो बढ़ा सकते हो। तो ये कुछ बेसिक स्पेसिफिकेशंस हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। कुछ आपको मैंने इमेजेस दिखाई all over this video. Almost ये realme to ही है, बस फिंगरप्रिंट सेंसर उड़ा दिया, कैमरा थोड़ा छोटा कर दिया और डायमंड कट डिजाइन हटा दिया, नॉर्मल ग्लॉसी डिजाइन दे दिया और बना दिया realme C one। यही थी कुछ स्पेसिफिकेशंस realme C one की दोस्तों। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आप ये फोन जो है वो परचेस करोगे कि या नहीं करोगे।
और आप साथ में ये भी बताइएगा कि क्या ये फ़ोन इसको निकालना चाहिए था कंपनी को कि नहीं। मेरे हिसाब से तो ये जो है Xiaomi को तोड़ने का जो है इन्होंने एक तरीके से इरादा बना चुके हैं पूरा। Realme to Pro launch कर दिया, Mi A to की धज्जियाँ उड़ा दी, उसके बाद ये लॉन्च करके बजट सेगमेंट की धज्जियाँ उड़ा दी। अब देखते हैं Xiaomi क्या करता है और क्या लेके आता है हमारे लिए, और क्या Redmi Note six Pro आता है जल्दी इंडिया में, क्या वो सिक्स थर्टी सिक्स के साथ ही आएगा इंटरनेशनली जैसे वो लॉन्च हुआ, या फिर वो आ सकता है छह सौ साठ के साथ दोस्तों। तो इन सारे अपडेट्स के लिए आप बने रहिए इस चैनल के साथ, मैं आपको दूंगा हर एक अपडेट सबसे पहले दोस्तों। इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ दोस्तों बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।